Vivo Y30 gallery setting. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज की इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि वीवो के फ़ोन पे आप जो है Gallery Settings कैसे कर सकते हैं, ठीक है, और गैलरी का सेटिंग क्या-क्या आपको मिलेगा, आज की इस वीडियो पर हम यही कवर आप करने वाले हैं। तो यदि दोस्तों आपको भी जानना है गैलरी के अंदर पे क्या सेटिंग्स है, क्या-क्या फीचर्स आपको मिल जाते हैं, तो वह सब दोस्तों जानने के लिए वीडियो को अंत तक देख लीजिएगा, ठीक है। मैं आपको जितना भी सेटिंग्स है वो शो करके बताऊंगा। आपको यदि कोई सेटिंग्स करना है तो आप इस वीडियो को देख के फॉलो अप कर सकते हैं। और दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले जाके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। साथ ही साथ यदि आप ऑनलाइन से पैसा कमाना चाहते हैं उसके लिए दोस्तों हमने वीडियो डिस्क्रिप्शन पर जो है लिंक दे रखा है, और किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो यहाँ पर शुरू करते हैं। सबसे पहले तो दोस्तों हमें यहाँ पर क्या करना होगा मैं आपको ये चीज़ बता देता हूँ। Gallery Setting करने के लिए आपको दोस्तों सिंपली गैलरी पर जाना है, ठीक है। गैलरी पर ही आपको जाना है। तो गैलरी यहाँ पर ओपन कर लीजिए। गैलरी यानी आपका एल्बम गैलरी सेम बात है। उसमें जाने के बाद दोस्तों सबसे पहले तो आपको फ़ोटोज़ का ऑप्शन मिल जाते हैं। तो फ़ोटोज़ में दोस्तों आपको कुछ इस तरह का ऑप्शन दिखाई देगा। और एक मिनट यहाँ पर रुक जाइए, मैं आपको यहाँ से शो करता हूँ। तो दोस्तों ये रहा आपका सेटिंग, ठीक है, Gallery Setting। यदि आप एल्बम पे जाते हैं तो भी आपको सेटिंग मिल जाते हैं, ठीक है। तो हम यहाँ बाहर से जाएंगे फ़ोटोज़ में से सेटिंग पे, तो इंटेलिजेंट क्लासिफिकेशन का सेटिंग आपको मिल जाते हैं, रिसेंटली डिलीटेड का ऑप्शन मिल जाते हैं, यानी कि आपका रिसाइकलिंग बिन, ठीक है। यदि आप दोस्तों कोई भी फ़ोटोज़ को परमानेंटली डिलीट नहीं करना चाहते हैं तो दोस्तों आपको यहाँ पर क्या करना है, ये बटन को अलाउ कर देना है, ठीक है। ये बटन को अलाउ कर देना है। बटन को अलाउ करने के बाद दोस्तों आपका जो रिसाइकलिंग बिन है वो आपको एल्बम पे मिल जाएगा। यहाँ पे, यहाँ पे जाइए, स्क्रॉल डाउन करके पूरा नीचे में जाइए तो नीचे में दोस्तों आपको मिलेगा रिसेंटली डिलीटेड। जो भी आप डिलीट करते हैं यहाँ पर तीस दिन तक बिल्कुल सिक्योर रहते हैं, ठीक है, बिल्कुल सिक्योर रहते हैं यहाँ पर। तो तीस दिन तक यहाँ पर ये रहेगा, उसके बाद ऑटोमेटिक डिलीट हो जाएगा जब तक आप इसको डिलीट नहीं करते हैं, ठीक है। तो ये है दोस्तों रिसेंटली डिलीटेड का फ्यूचर। उसके बाद दोस्तों सेटिंग पे और क्या है, यहाँ पर rotate automatically when viewing images, automatic rotation भी आप कर सकते हैं। Screen stays on when viewing images, आपका स्क्रीन जो है वो ऑफ नहीं होगा इस सेटिंग पे। यहाँ पे दोस्तों मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है, आपका स्क्रीन जो है कभी ऑफ नहीं होगा जब आप इमेजेस को व्यू करते हैं। तो ये सेटिंग्स यहाँ पर आपको मिल जाते हैं।
तो बस दोस्तों यही सब सेटिंग्स आपको करने को मिलेगा। उसके बाद एडिट में क्लिक करते हैं। तो एडिट में क्लिक करने से दोस्तों यहाँ पर एडिट आप कॉलेज पिक्चर्स बना सकते हैं, ठीक है। कॉलेज पिक्चर्स यहाँ पर बना सकते हैं, एडिट पे क्लिक करके डिलीट कर सकते हैं और शेयर कर सकते हैं, कॉपी कर सकते हैं। मोर के ऑप्शन पे जाते हैं तो move move to the file save पे आप ले सकते हैं। मूव करके दोस्तों आप किसी दूसरे फोल्डर पे भी ले जा सकते हैं, ठीक है। तो ये सब सेटिंग आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। तो चलिए एल्बम सेटिंग पर जाते हैं। यहाँ जाने के बाद दोस्तों आपको सबसे ऊपर में एडिट का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा। सेम प्रोसेस यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों हमें इसको सेलेक्ट करना है। तो इसको सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों आप देख सकते हैं एड टू अदर्स एल्बम। दूसरे एल्बम पे आपको यदि जो है व्हाट्सएप इमेजेस सेंड कर देना है तो आप यहीं से डायरेक्टली स्विच कर सकते हैं, ठीक है, एल्बम्स को। उसके बाद शेयर कर सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं, एल्बम नेम को आप रीनेम भी कर सकते हैं। तो ये सब सेटिंग आपको मिल जाते हैं। उसके बाद आते हैं आपका प्लस बटन। तो यहाँ पे दोस्तों काफ़ी सारा फीचर्स है। सबसे पहले तो आप यहाँ से न्यू एल्बम बना सकते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर कोई भी नाम दे दे के ओके कर दीजिएगा, ठीक है। जो भी आप एल्बम का नाम सेट करना है उसको सेट कीजिए और ओके कर दीजिए, आपको मिल जाएगा वो एल्बम इसी जगह पर। उसके बाद दोस्तों दोबारा से प्लस में क्लिक कीजिए, क्रिएट ए फोटो मूवी। उसमें जाने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, कुछ पिक्चर जो है आपको सेलेक्ट कर लेना है इस प्रकार से, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपको दान क्लिक कर देना है और यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं वीडियो बन चुका है, ठीक है। उसके साथ ही साथ आप यहाँ पर फ़ोटोज़ फिल्टर सेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों आपको बैकग्राउंड म्यूज़िक देने का भी ऑप्शन मिल जाते हैं, ठीक है, बैकग्राउंड म्यूज़िक। तो इसको सेव करने के लिए दोस्तों आपको ऊपर में जो है सेव करना होगा। तो बहुत ही आसान सा प्रोसेस है, आप इसको डायरेक्टली शेयर भी कर सकते हैं। तो बहुत बढ़िया फीचर आपको मिल जाते हैं। उसके बाद प्लस में क्लिक करते हैं तो कॉलेज फ़ोटोज़ का ऑप्शन भी मिल जाते हैं। तो चलिए दोबारा से हम पिक्चर्स को सेलेक्ट करते हैं और कॉलेज कर देते हैं। तो मैक्सिमम है यहाँ पर नाइन पिक्चर्स का। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर कॉलेज पिक्चर्स जो है वो सेट हो रहा है। तो इस प्रकार से ये चीज़ जो है काम करते हैं। और उसके बाद आइए बैक करते। तो बैक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको मिल जाते हैं सेटिंग का ऑप्शन। तो सेम सेटिंग आपको मिलेगा और यहाँ पे आप सर्च कर सकते हैं, ठीक है। कोई फोल्डर, कोई ठीक है, कोई फोल्डर आपको सर्च करना है तो आप वहाँ से कर सकते हैं। तो बस दोस्तों ये है आपका Gallery Setting. तो आपको यदि कुछ सेटिंग्स जो है यहाँ पर करना था तो आप कर सकते हैं अभी, ठीक है। तो सबसे मेन सेटिंग जो है वो है आपका रिसाइकलिंग बिन। तो रिसाइकलिंग बिन जो होते हैं वो आपके फ़ोटोज़ को रिस्टोर करते हैं। आप उसमें जाके बाद में जो है फ़ोटोज़ को रिकवर भी कर सकते हैं। तो ये एक बहुत ही सेफ़ तरीका है।
तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा वीडियो को जाके लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा। तो आज के इस वीडियो पर बस इतना ही। Thanks for watching.